हेलो एवरीवन, आज है बहुत ही इंटरेस्टिंग पाँच मिनट वाले केक की recipe.
बी
बहुत ही soft, spongy और जालीदार हम ये Loaf Cake Tuti Fruity वाला बनाएँगे। Microwave और कढ़ाई दोनों में बनाना बताऊँगी। video पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना।
Hello
Hello everyone, welcome to my food vlog. मेरा और अलायना का, हम दोनों का ही बहुत जल्दी बर्थडे आने वाला है और आप लोग की विशेज़ की बहुत ज़रूरत है, दुआओं में याद रखिएगा।
तो
और इस बार वाला मैं अलायना का और अपना बर्थडे केक खुद घर में ही बनाऊंगी, जिसकी recipe भी जो है मैं शेयर करने वाली हूँ।
तो
मेरे साथ बने रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। मैं काफ़ी अच्छी अच्छी होममेड recipes आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ। और आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ Tuti Fruity Loaf Cake की recipe.
टू
इसको आप घी केक भी बोल सकते हो। बहुत ही सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाली ये recipe है। मैं इसको चाय वगैरह के साथ ज़रूर लेती हूँ और ये recipe जो है ये बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तो मैं
इसको मैदा के साथ बना रही हूँ, आप चाहें तो हाफ मैदा और हाफ आटा ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक बाउल के अंदर डेढ़ कप मैदा निकाल लिया है और आधा कप के करीब मैंने Tuti Fruity ली है। जो मैदा हमने बाउल के अंदर लिया है उसके अंदर से ही मैं एक चम्मच मैदा निकाल करके ये Tuti Fruity के अंदर कोट कर दूंगी, क्योंकि जब हम इसको बैटर के अंदर डालते हैं ना और बेक करते हैं तो ये क्या होता है कि नीचे बैठ जाती है पूरी।
उस
उसको प्रिवेंट करने के लिए और इक्वली पूरे केक के अंदर डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए हम ये पार्ट जो है करते हैं। अभी एक बाउल के अंदर ऐड करेंगे आधा कप घी। ये वज़न में 110 ग्राम है।
आप
चाहे तो सेम केक बटर के साथ भी बना सकते हैं। मैं दोनों तरीके से बनाती हूँ, दोनों ही बड़े मज़े के लगते हैं।
इस
इसको हम विस्क करना स्टार्ट करेंगे। ये स्टेप करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी आपका जो केक है वो अच्छा फूला हुआ बनेगा और काफ़ी सॉफ्ट रहेगा। अगर आपके पास हैंड बीटर है तो आप उससे करिएगा, उससे और भी जल्दी हो जाता है। मैं नॉर्मली हैंड बीटर से ही ये प्रोसेस करती हूँ, क्योंकि हर इंसान के पास हैंड बीटर नहीं होता है, इसलिए आज मैं इसको जो है विस्कर से आपको करके दिखा रही हूँ।
विस्क
इसको करने में चार से पाँच मिनट लग जाते हैं। देखिए इसका टेक्सचर बिल्कुल क्रीमी हो गया है, काफ़ी फ्लफ़ी हो गया है, इसके अंदर ना एयर इनकॉर्पोरेट हो गई है। अभी इसके अंदर ऐड करेंगे शुगर। ये पिसी हुई चीनी है, आप चाहें तो कास्टर शुगर यानी बूरा भी ऐड कर सकते हैं।
कास्ट तो
यहाँ पर हम ऐड करेंगे थ्री फोर्थ कप पिसी चीनी।
अगेन
अगेन इसको विस्क करना स्टार्ट करेंगे जब तक कि दोनों चीज़ें एकदम क्रीमी नहीं हो जाती। इसको हमने दो से तीन मिनट के लिए विस्क करना है। थोड़ी सी मेहनत है, बाकी बहुत ईजीली बहुत आसान से ये केक बन जाता है और बहुत ज़्यादा tasty लगता है। आप एक बार बनाएंगे ना तो आपका मन करेगा कि आप दोबारा इसको बनाएं, क्योंकि मैं तो काफ़ी टाइम से बनाती आ रही हूँ।
मुझे
मुझे और मेरी फैमिली को बहुत ज़्यादा पसंद है ये केक। अच्छा, ये केक हम microwave में बनाएंगे, वो भी सिर्फ पाँच मिनट के अंदर।
और
कढ़ाई में भी बेक करना बताऊंगी।
तो आज
हम ओवन या फिर कन्वेक्शन मोड बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे।
सब
सबसे बड़ी बात ये है कि पाँच मिनट में आप जो है ये केक बना करके रेडी कर सकते हैं।
हैं।
देखिए बिल्कुल क्रीमी सी कंसिस्टेंसी के अंदर आ गया है।
तो अभी मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ थ्री फोर्थ कप कर्ड, क्योंकि हम ये केक एगलेस बना रहे हैं। और बस अभी हम जो है सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। अगर मेरी वीडियोस आपको पसंद आया करे तो प्लीज़ लाइक कर दिया करें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। खैर से अब हम इसके अंदर जो है ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो मैंने एक सीवर को इसके ऊपर डाल दिया है और ऊपर से ऐड कर देंगे जो हमने मैदा अलग करके रखा था। वन टीस्पून ऐड कर रही हूँ मैं baking पाउडर और हाफ़ टी स्पून ऐड करेंगे baking सोडा। एक पिंच ऐड करेंगे सॉल्ट, नमक। सारी चीज़ों को अच्छे से सीव कर लेंगे। सीव करना भी इम्पॉर्टेंट है, तभी मैदा और बाकी ड्राई इंग्रेडिएंट्स के अंदर एक हवा भरती है। और अगर कुछ भी पार्ट रह गया है तो उसको हम सेपरेट कर सकते हैं या फिर उसको अच्छे से छान करके ऐड करें।
मोटा
और अगर आप पहली बार बना रहे हैं, सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अलग से छान लें और थोड़े थोड़े बैच में इसको जो है इसके अंदर ऐड करें। मैं काफ़ी टाइम से बनाती आ रही हूँ तो मेरा हाथ बिल्कुल बैठा हुआ है, तो मैं एक साथ ही जो है सारे इंग्रेडिएंट्स मैंने डाल दिए हैं। और बस इसको धीरे धीरे आराम से इसको चलाते हुए हमने इसको मिक्स करना है। कट एंड फोल्ड मेथड से हम इसको मिक्स करेंगे। विस्कर से मिक्स नहीं करना है क्योंकि ये जो बैटर है थोड़ा सा थिक होता है तो उससे विस्क नहीं होगा। अच्छा, मैं इसके अंदर one fourth cup milk add कर रही हूँ। सारी ही चीज़ें हमने रूम टेम्परेचर के ऊपर लेनी है, तो मैं थोड़ा थोड़ा करके जो है इसको ऐड करूँगी और बस अभी सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर जो है वो ऑलमोस्ट मेरा रेडी हो गया है। देखिए इस तरीके की थिक कंसिस्टेंसी इसकी होती है। बाकी बहुत ही मज़े का केक बन कर के तैयार होगा। अभी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये Tuti Frutti और अगेन इसको मिक्स करेंगे। अच्छा, गैस को मैं यहाँ पर पाँच मिनट के लिए प्रीहीट करूँगी। एक मिनट के लिए मैं यहाँ पर हाई फ्लेम रखूँगी क्योंकि मैं थोड़ा सा लेट हो गई हूँ। आप Tuti Frutti डालने से थोड़ा सा पहले, थोड़ा सा बस टाइम देखकर पाँच से सात मिनट तक आपने इसको लो फ्लेम पर प्री हीट करना है। तो मैं पहले एक मिनट के लिए करूँगी, फिर उसके बाद मैं इसको लो कर दूँगी चार मिनट के लिए। बस हल्का सा और इसको मैं चला लूँगी और बस हमारा जो बैटर है वो ऑलमोस्ट रेडी है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी। मैं यहाँ पर ये कप केक्स वाले मोल्ड में जो है इसको गैस पर बेक करूँगी। बाकी microwave के अंदर मैं ये ग्लास जार में microwave सेफ़ है ये, इसके अंदर जो है डाल करके मैं बेक करूँगी। अगर आपके पास Loaf Cake वाला टिन है तो आप उसके अंदर ऐड करें। क्योंकि मैं यहाँ पर microwave में बना रही हूँ तो इसलिए मैं ये वाला जार यूज़ कर रही हूँ। इसमें काफ़ी अच्छा जो है Loaf Cake निकल करके रेडी होता है।
आप
चाहें तो इस सेम केक को ओवन में बेक कर सकते हैं या फिर कढ़ाई में बेक कर सकते हैं। 40 टू 45 minutes के अंदर ये परफेक्टली बेक हो जाता है। ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं आता है, सिर्फ थोड़ा सा टेक्सचर का डिफरेंस आता है।
और मैं सही बताऊँ तो मुझे ये पाँच मिनट वाला ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। और मेरी डॉटर को तो ये इतना ज़्यादा पसंद है कि उससे रहा ही नहीं जाता। अभी भी बस इधर उधर मंडरा रही है कि कब केक बनेगा और कब वो खाएगी। ऊपर से थोड़ी और मैं Tuti Frutti इसके अंदर ऐड कर दूँगी। ये दिखने में भी फिर काफ़ी अच्छा लगता है। और देखिए अलाइना भी आ गई है। आप चाहें तो इसके अंदर ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। मैंने 10 मिनट के लिए microwave को प्रीहीट कर लिया था और अब हम इसको पाँच मिनट के लिए डालेंगे। बाकी का जो बैटर है मैं इन मोल्ड्स के अंदर डालूँगी। अच्छा ये प्रोसेस ना थोड़ा सा जल्दी जल्दी करें, बहुत ज़्यादा देर तक जो है हमने इसको नहीं रखना है, बस जल्दी से इसको मोल्ड्स के अंदर डालें या जिस भी टिन के अंदर आप डाल रहे हैं, बस बेक करने के लिए रख दें, तभी अच्छे से राइज होगा।
और
मोल्ड्स को जो है थ्री फोर्थ पोर्शन तक ही हमें करना है।
फिल
बेक होने के बाद ये काफ़ी ज़्यादा ऊपर तक आ जाता है। अपनी पसंद की चीज़ें जो है ऊपर टॉपिंग्स पे डाल देंगे। मैं Tuti Frutti केक बना रही हूँ तो बस मैंने वही ऐड कर दी है।
Kadhai
Kadhai भी हमारी अच्छे से प्री हीट हो गई है तो इसके अंदर मैं एक स्टैंड लगाऊंगी और एक प्लेट में इसके अंदर डाल दूँगी और उसके ऊपर हम अपनी एक मोल्ड्स डाल देंगे। इनको हमने लो फ्लेम पर 30 टू 35 मिनट्स तक बेक करना है। याद रहे आप जिस भी कढ़ाई या बर्तन में बना रहे हैं वो थोड़ा सा मोटे तले का होना चाहिए। देखिए microwave वाला केक हमारा काफ़ी अच्छे से राइज हुआ है। मेरे पास मॉर्फी रिचर्ड का microwave है जिसमें कन्वेक्शन के साथ साथ ग्रिल भी है, तो मैं बस इसको जो है पाँच मिनट के लिए और बेक करूँगी इसके अंदर। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है, आप चाहे तो सिर्फ ग्रिल भी कर सकते हो। और ये मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मुझे इसकी ऊपर की परत ना थोड़ी सी ब्राउनिश चाहिए, वो एक ऊपर ब्राउन सी लेयर आती है ना, तो केक दिखने में भी बड़ा अच्छा सा लगता है। आप चाहें तो सिर्फ इसको पाँच मिनट के लिए microwave कर लें एंड दैट्स इट. टेस्ट में ऐसा कुछ भी डिफरेंस नहीं आएगा, सिर्फ दिखने में वो अच्छा लगता है, बाकी टेस्ट में कोई डिफरेंस नहीं आएगा। ऊपर से मैं इसको थोड़ा सा मिल्क वॉश दे दूंगी क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा गर्म है, तो गरम गरम में ही हम थोड़ा सा इसको मिल्क वॉश देंगे। उसके बाद मैं एक कपड़े की हेल्प से इसको ढक करके रख दूंगी और पूरी तरीके से मैं इसको ठंडा होने दूंगी।
थर्टी
फाइव मिनट्स हो गए हैं और चलिए हम अपने कप केक्स को भी एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए एक नाइफ़ डाल करके मैंने देखा है और नाइफ़ बिल्कुल ही क्लीन निकला है। इसका मतलब है कि हमारे जो कप केक्स हैं वो अच्छे से हो गए हैं।
बेक।
अलाइना से तो बिल्कुल ही सब्र नहीं हो रहा है, तो मैंने उसको बोला पहले इसको ठंडा होने दो फिर उसके बाद हम खाएंगे। तो इसको मैंने जो है प्रॉपर तरीके से ठंडा कर लिया है और चलिए अब इसको चेक करते हैं कि ये कैसा बना है। मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत सुंदर लग रहा है दिखने में। तो चलिए हम इसको डीमोल्ड कर लेते हैं और ये देखिए काफ़ी ज़्यादा स्पॉन्जी बना है, ये बहुत फुला फुला बना है।
अच्छा, microwave वाले केक को जो है वैसे तो ये ऑलरेडी हटा ही हुआ है, लेकिन फिर भी मैं हल्का सा इसके अंदर चारों तरफ नाइफ़ लगा दूँगी। और देखिए काफ़ी इजीली ये डीमोल्ड हो जाता है और ये बहुत ही आसानी से बाहर निकल गया है। और ये देखिए आप इसके क्रम्बल्स तो देख ही सकते हैं कितना जालीदार बना है, बहुत ही मस्त बना है मेरा केक, बहुत सही लग रहा है और देखने में भी मतलब बिल्कुल मार्केट स्टाइल लग रहा है। तो चलिए इसको कट कर लेते हैं। आप इसको अपने डिज़ायर्ड पीसेस में कट कर सकते हैं। अच्छा, इस तरीके से ना आप केक के लिए लाइक हम घर में कुछ बर्थडे केक वगैरह बनाते हैं ना, तो उस तरीके से भी आप इसका स्पॉन्ज बना सकते हैं और इसको क्रीम वगैरह से डेकोरेट भी कर सकते हैं। मुझे तो ये ऐसे ही खाने में बड़ा मज़े का लगता है। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा जालीदार, बहुत सॉफ्ट मतलब बन कर के ये तैयार होता है। तो एक बार ये recipe ज़रूर ट्राई करना, बहुत मस्त recipe है, बहुत ही मज़े की है, बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आएगी। तो मेरे साथ मेरे channel पर बने रहिएगा बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के लिए जो आपको हार्ड लगती हैं, बहुत ही आसान से तरीके से मैं आपको बनाना बताऊंगी। देखिए अलाहिना ने भी जो है केक पास कर दिया, उसको बहुत पसंद आया है। और सारे केक्स को जो है मैंने कंटेनर के अंदर डाल दिया है, स्टोर करती हूँ मैं इसको लगभग आठ से दस दिन तक जो है ये आराम से चल जाएगा। इसको नॉर्मली फ्रिज के अंदर स्टोर करेंगे। चलिए video पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। Bye bye.